india और श्रीलंका पहला मैच एशिया कप का, जो कि india का पहला मैच था, वैसे एशिया कप का दूसरा मैच था। अगर बहुत लोगों ने नहीं देखा या आप लोगों ने नहीं देखा तो कोई बात नहीं, हम हैं ना यहाँ आपसे बात करने के लिए और आपको बताने के लिए आंखों देखा हाल, कहाँ क्या कैसे हुआ। #differentstrokes पे #differentstrokes आपका स्वागत करता है और आज ये बात करेंगे कि क्या हुआ मैच के अंदर india और श्रीलंका के एशिया कप के मुकाबले में, और वो जो आपने इतने सारे सवाल भेजे थे ना, उसके कुछ और आंसर मैं इसी वीडियो में करने वाली हूँ। चलिए पहले देखते हैं, नजर डालते हैं कि भारतीय टीम ने जब टॉस हारा और बैटिंग करने का आमंत्रण दिया श्रीलंका के कप्तान अटापट्टू ने, तो क्या हुआ। बल्लेबाजों की तरफ नजर डालते हैं पहले। फिर से हमारे ओपनर्स ने डिसअपॉइंट किया। शफाली वर्मा और स्मृति मंधाना ओपन करने आए। I think Shafali Verma तो चलो फिर भी थोड़ा संयम से खेल रही थी, कोशिश कर रही थी वन्स एंड टूज निकाल के खेलने, लॉन्ग ऑन पे ड्राइव, मिड विकेट पे, पर फिर भी थोड़ी एजी लग रही थी। वो इसलिए था क्योंकि शायद विकेट स्लो था और इतना बढ़िया बैट पे बॉल नहीं आ रहा था। उनको अच्छा लगता है कि बैट पे गेंद आए और वो थ्रू the line खेलें, बट शफाली वर्मा थोड़ी सी अनकंफर्टेबल लग रही थी, लेकिन वो कोशिश करती हुई नजर आ रही थी कि कैसे व्यक्त समय बताया जाए विकेट के ऊपर और कैसे एक अच्छी लंबी पारी खेली जाए। So all marks to her for trying, but yet again I didn't think कि it was successful and और मेहनत करने की जरूरत है। दूसरी तरफ स्मृति मंधाना ने मुझे लगा फिर बहुत जल्दी कर दी, हवा में कैच दे दिया और उसकी आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि जब परिस्थितियां अलग होती हैं, कंडीशंस अलग होती हैं। और अभी प्रॉब्ली 3 या 4 महीने पहले जुलाई के अंदर, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं जाना चाहिए, जुलाई के अंदर जब भारतीय टीम श्रीलंका का दौरा करने गई थी तब भी ऐसी ही कंडीशंस थी। सो एज ओपनर्स मैं समझती हूँ कि एक मौका भी क्यों देना आपको किसी टीम को, आपके पास मौका है अंतर्राष्ट्रीय cricket के अंदर रन करने का और वो करना चाहिए, अपनी विकेट नहीं थ्रो करनी चाहिए। खैर, the comeback player Jemimah Rodrigues number 3, क्या पारी खेली। जो पारी खेली वो सिर्फ स्कोर की वजह से नहीं कि उन्होंने अर्धशतक बनाया और बहुत अच्छा कंसोलिडेट किया। I think the manner in which Jemmy ने पूरी इनिंग्स कंस्ट्रक्ट करी, front foot, back foot, square of the wicket, punches excellent. ऐसा लगा ही नहीं कि वो गेम से दूर गई थी और पिछले 1-1.25 महीने में कोई cricket नहीं खेली। याद रखिए जब भारतीय टीम के साथ थी कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर तो हाथ पे चोट लग गई थी और फिर उसके बाद 100 भी नहीं खेल पाई थी। पूरा श्रृंखला इंग्लैंड दौरे पर भारतीय टीम के साथ थी, लेकिन चोटिल थी, खेली नहीं थी। तो जब वापस आई हैं और जिस तरीके से पहले मैच में ही खेला, सेम चीज जो jemimah rodrigues कर रही हैं, अगर शफाली वर्मा करने लगेंगी अपने अपने स्टाइल में, किसी को स्टाइल कॉपी करने की जरूरत नहीं है कि जेमी कैसे खेलती हैं या शफाली कैसे खेलती हैं, अपना स्टाइल रखिए बल्लेबाजी का, लेकिन जिस तरीके से Jemimah Rodrigues खेलती हैं वैसे Shafali Verma को थोड़े से सीख लेनी चाहिए और कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं इनिंग्स वो देखनी चाहिए। 100%, 100 out of 100 marks for Jemimah Rodrigues, specially because injury से वापस आई and she played a match winning knock. Partnership अच्छी बनी हरमनप्रीत कौर के साथ, क्योंकि जब मुसीबत आती है तो कप्तान की तरफ ही देखते हैं, और फिर से 92 रनों की साझेदारी जेमी और हरमन के बीच में। एंड मुझे लगा था वैसे भी 150 रन काफ़ी होंगे श्रीलंका के लिए, क्योंकि जिस तरीके से विकेट खेल रहा था उतना रन बोर्ड पे काफ़ी थे, पर जिस तरीके से भारतीय टीम ने बनाए, अगेन पहला मैच है, परिस्थितियां अलग है, पहली बार इस मैदान पे इंटरनेशनल मैच हो रहा है, पिच स्लो है, दूसरा मुकाबला था दिन का, तो सब कुछ देखेंगे। I think good that Indian team ने बैटिंग करी और स्कोर बोर्ड पे डाला। जब श्रीलंका का कैप्टन आउट हो जाते हैं ना, चामरी अतापट्टू, तो फिर ऐसा लगता है कि जो असली चीज़ है ना, जो दिल है ना, अपने शरीर में से निकाल के बाहर रख दिया है, अब बाकी शरीर कैसे धड़केगा, क्योंकि जो लीड प्लेयर है, जो बेस्ट प्लेयर है, वो तो आउट होके वापस चला गया। तो उसके बाद बाकियों के लिए इतना लंबा स्कोर चेस करना और अच्छी एवरेज मेंटेन करना मुश्किल काम है, चाहे जिन भी कंडीशंस में खेल रहे हो, और वही हुआ। बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग करी, बट फील्डिंग मुझे लगा चाहे राधा यादव के जो स्टॉप्स थे बैकवर्ड पॉइंट पे या डीप स्क्वायर लेग पे या शॉर्ट स्क्वायर लेग पे, और Deepti Sharma run out, classic. So all in all field के ऊपर अच्छी नजर आई भारतीय टीम और जीत हासिल कर ली। पहला मैच अपनी एशिया कप टीम का, भले भले India has won the game, so तालियां। चलिए आपके बाकी सवाल, जो बहुत सारे सवाल थे उसमें से कुछ और आज लेती हूँ और यहाँ पर एड्रेस करती हूँ। सबसे पहले Jemimah Rodrigues फैन बेस। भाई Jemimah Rodrigues player of the match बनी है, तो Jemimah Rodrigues फैन बेस का सवाल तो लेना बनता है, why not. तो उनका ओपिनियन ये है कि हरलीन दियोल को इस टीम में, एशिया कप की टीम में क्यों नहीं सिलेक्ट किया गया और उनके बारे में क्या ओपिनियन है। देखिए, हरलीन दियोल पहले भारतीय टीम के साथ थी और मुझे लगा कि जितनी अपॉर्चुनिटीज उनको मिली वो कम थी, चाहे वो T20s के अंदर हो या ODIs के अंदर हो, वो कम थी। ODIs के अंदर तो उन्होंने अपना डेब्यू ही श्रीलंका के अंदर किया, लेकिन जो T20s में उनको मौके मिले ना, उन्होंने उनका सही तरीके से उपयोग नहीं किया। इंडियन टीम के अंदर ना जब चाहे टॉप ऑर्डर हो या मिडिल ऑर्डर हो, बहुत ज़्यादा मौके मिलते नहीं हैं, और अगर आपको मौके मिले और अगर आपने इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस नहीं करी ना, तो कहीं ना कहीं वो मौका किसी और के पास चला जाता है। क्योंकि ये जो टीम है ये ऐसी टीम है जहां अभी सेटल हो रही है, अभी खिलाड़ी अपनी जगह पक्की कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, हरमनप्रीत कौर, एक विकेट कीपर, I think बाकी किसी की भी जगह पक्की नहीं है इस T20 की टीम के अंदर। तो मुझे लगता है हरलीन ने वो मौके जो शुरू में उनको मिले वो उन्होंने मिस कर दिए। हालांकि डोमेस्टिक cricket अच्छा खेली थी लास्ट सीजन अपनी टीम से, लेकिन हाईएस्ट रन गेटर भी बनी, लेकिन फिर भी वापस इंटरनेशनल cricket में आने के बाद थोड़ा सा समय लगेगा और अब उनको वेट करना पड़ेगा T20 team के अंदर वापस आने के लिए, क्योंकि जब जो ऑलरेडी खिलाड़ी हैं वो अच्छा नहीं करेंगे तब उनकी तरफ रुख किया जाएगा। रॉकी ने पूछा है और बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि it's perfect जो मैच में सिनारियो दिखा उसी के हिसाब से कि Richa Ghosh as one wicket keeper Asia Cup के अंदर एक ही है, तो अगर वो इंजर्ड होती है तो क्या होता है।
रॉकी साहब, आज ऐसा हुआ, रॉकी जी, मैच के अंदर ऐसा हुआ था, खासतौर पर जब वो इंजर्ड हो गई, एंकल ट्विस्ट हुआ था शायद थोड़ा, तो थोड़ी देर के लिए बाहर गई थी, तो शफाली वर्मा ने ग्लव्स डॉन किए थे एज विकेट कीपर। सो ये हो सकता है और ये डेंजरस है। मुझे लगता है कि 2 विकेट कीपर्स को जाना चाहिए था और दूसरा विकेट कीपर अगर यस्तिका भाटिया भी होती, क्योंकि वो दोनों काम करती हैं, आपकी टॉप ऑर्डर बैटिंग करती हैं, विकेट कीपिंग करती हैं, तो उनको लेके जाना चाहिए था और बिल्कुल जगह बनती है उनकी इंडियन टीम के अंदर। सो I am surprised that ना तो सेकंड विकेट कीपर है ना यस्तिका भाटिया है इस T20 team के अंदर। And yes, it's a dangerous situation अगर ऋचा घोष को चोट लग जाती है तो। मोटिवेशनल किंग का सवाल है, who will be the most run scorer और wicket taker in Asia Cup? Well, अभी तो शुरुआत ही हुआ है, केवल 2 मुकाबले हुए हैं, पहला दिन निकला है, तो ये गेज करना मुश्किल है। लेकिन मुझे लगता है कहीं ना कहीं भारतीय टीम क्या ही या तो spinner, not fast bowler, spinner या एक amongst the top 4 players he highest run getter होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि बाकी टीमों के अंदर अभी पाकिस्तान के अंदर भी टॉप ऑर्डर अच्छा है, श्रीलंका का कैप्टन पे बहुत रिलाई करता है, लेकिन ऐसा कोई कंसिस्टेंसी वाला प्लेयर दिख नहीं रहा। सो I will still say कि india से वो खिलाड़ी होगा highest wicket taker and और a batter as well. Shriram का सवाल है कि because of T20s and ODIs test cricket is losing popularity. Little bit, yes. I think over the years हमने देखा है ऐसा होते हुए, बट अच्छी चीज़ ये है कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स टीम एशेस में खेलती हैं और जब भी उनका टूर्नामेंट होता है उसके अंदर एक 4 डे मैच ज़रूर खेला जाता है। इनफैक्ट इंग्लैंड तो 5 दिन का टेस्ट मैच खेलेगा, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि 4 से 5 दिन के टेस्ट मैच पे आए। And I am pretty sure India भी जब भी दौरा करेगा, इनफैक्ट जब भी होम सीरीज़ में किसी को होस्ट करेगा या इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया जाएगा तो टेस्ट मैच ज़रूर खेलेंगे। सो थोड़ा सा पॉपुलैरिटी आजकल कम है पर दूर नहीं गया है। I am sure test cricket is there and will always remain there. Mohit Shah का सवाल है, what's your memory of Asia Cup? Well, the memory is only about India winning and it's always been a very good tournament. India हमेशा जीता है, हमने अच्छा किया है, तो मेरी मेमोरी हमेशा से ही वही है कि भारत का झंडा हमेशा ऊपर रहा है। एक और सवाल है मोहित शाह का कि who should be India's number 5, 6 and 7? Mohit, excellent question. I have always felt कि पूजा वस्त्रकर को नंबर 5 खेलना चाहिए, नंबर 6 ऋचा घोष को खेलना चाहिए क्योंकि वो विकेट कीपर हैं। अगर वो विकेट कीपर हैं भारतीय टीम की तो वो नंबर 6 खेलना चाहिए और नंबर 7 आना चाहिए दीप्ति शर्मा को। विदीप्तो दास का सवाल है, do you think India can dominate world cricket across formats? Well, not in the next few coming years, not in the next 5 years, but I think India को पहले एक वर्ल्ड कप जीतने की आवश्यकता है। जब वो T20 हो या ODI हो, जब वो वर्ल्ड कप जीत जाएंगे ना तो वो एक कॉन्फिडेंस और एक समझ आ जाती है कि आपको टॉप तक जाने के लिए क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं। और जब आप टॉप पर पहुंच जाते हैं, जैसे वर्ल्ड चैंपियन हो जाते हैं, तो पता चल जाता है कि आपको यहाँ सस्टेन करने के लिए क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं। So for Indian women's team to become a champion across formats, I think there is still time.
Not in the near future, but yes, we are all waiting because Indian team is work in progress. Usha Kumari का सवाल है and about Deepti Sharma's run out about in India versus England game. I think Deepti काफ़ी कुछ डिस्कस हो चुका है और मैं अपने व्यूज़ पहले ही दे चुकी हूँ, लेकिन फिर से बता रही हूँ कि मुझे लगता है दीप्ति शर्मा ने सही किया, within the laws of the game किया और मुझे इसमें कोई गलती नहीं दिखती। इनफैक्ट बहुत बारी एक बात हो चुकी है कि क्या बॉलर को ये चीज़ करनी चाहिए नहीं। मैं तो समझती हूँ कि बैटर, मैं खुद बैटर रही हूँ, मैं जानती हूँ कि क्रीज के अंदर ही रहना चाहिए जब तक बॉल रिलीज नहीं होता, तो किसी के लिए भी रूल्स क्यों चेंज हो। शशांक का सवाल है, which current India player would you like to bat with? Well, I batted with Harmanpreet Kaur और मुझे उनके साथ बैटिंग करके बहुत मज़ा आता था क्योंकि वन्स एंड टूज अच्छा खेलते थे एंड then Harmanpreet जिस तरीके से लंबे शॉट्स लगाती थी तो वो बिल्कुल मैच का रुख बदल जाता था। But current India player apart from Harman, I'll say Jemimah Rodrigues. You know, she is a busy player and उनको देख के लगता है कि she is always looking out for that single, those twos, nudges, pushes. और जब मैं खेलती थी तो मेरी भी गेम ऐसी होती थी, मुझे लगता था कि रनिंग बिटवीन से आप हर गेंद पर रन ले सकते हैं, आपके पास खराब गेंद आई तो आपको वेट करनी पड़ेगी चौका या छक्का मारने की, लेकिन बॉल जब आती है तो हर बॉल पे सिंगल हो सकता है, हर बॉल पे एक रन निकाला जा सकता है। और जेमिमा रॉड्रिग्स को देख के मुझे ऐसा ही लगता है। सो I think अगर करंट इंडिया प्लेयर के साथ किसी बैटिंग करने का मौका मिला, चाहिए नहीं लेकिन मिला, तो जेमिमा रॉड्रिग्स। खैर आप हमारे साथ बने रहिएगा because बहुत सारा और लंबा टूर्नामेंट है एशिया कप और उसके बाद बहुत सारी cricket है। But do keep sharing your questions and I am assuring you, मैं सारे सवाल पढ़ती हूँ और यकीनन जो उसमें से सवाल अच्छे निकलते जाएंगे वीडियोस के अंदर मैं आंसर करती जाऊंगी। Do tune in to #differentstrokes.